Hello students, welcome to my channel, Easy Learning Accounts. आज की इस वीडियो में हम जो लास्ट निमेरिकल का कॉंसेप्ट इस फॉर्मूला मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था या इस एसर्टेनिंग दा प्रॉपेट इन इनकम्प्लीट रिकॉर्ड या फिर इन सिंगल एंट्री सिस्टम हम उसी से पेंस एक निमेरिकल करेंगे और एक छोटा सा निमेरिकल हमने अपनी प्रीवेस वीडियो वीडियो नमबर 96 में भी किया था जिसमें मैंने फॉर्मूला लिया था और उसको स्टेटमेंट ऑप एंडल में शो किया था that is by using the concept of statement of affairs matter profit को ऐसा टेम करते हैं हमारे basically दो मैटर्स होते हैं इस इस्टम एंट्री सिस्टम एथ पहला हमारा statement of affairs matter और दूसरा है हमारा conversion matter तो इसका जो फर्गुला आपने बेसिकली लाज वीडियों में लिया था वो कुछ इस तरह से था कि हमें प्रॉपिट निकालना था उसके ने सबसे पहले बच्चों हमें क्लोजिट कैपिटल लेनी थी उसमें हमें ड्रॉइंग्स एड करना था और लेस करना था अडीशन ट्रॉपिटल इसका प्रॉपर और पॉर्वेंटिन भी मैंने आपको करके दिखा थी आधने थी निमेरिकल ही करें यह विपनिंग कैपिटल जीवन होगी और ना यह वह आरा पॉश्चन में क्लोजिग कापिटल उसमें थुब्यक्ट के बारे में आपको बता दीए मैं बि by using the statement of affairs method that firstly we have to calculate the closing capital by the given information secondly we have to calculate the opening capital by the given information then the drawings we have to search then additional capital we have to search and by using these four points we have to calculate the answer that is the profit by using the closing assets minus liabilities similarly opening assets minus liabilities we have to calculate the capital easily so we have to calculate the numerical we have to calculate the numerical book TSA1 2020 question number 9 phase number 20.40 if you have a book then you can see it for the starting of the year that is opening and the closing also कोशनम से कहना है कि उसने रिट्रों किया है 500 पर मन्त उसने सूल कर दी investment with a premium of 5% और वो पैसा उसने additional capital में इंट्रडूस किया है और वो कह रहे हैं कि स्टेट्मेंट और पी एंडर फॉर्डड एंडर बना दीजे तो उसके मुझे क्या क्या इंफॉर्मेशन पहले चाड़ी है मैं उसको निकाल लेती हूं उसके बाद में statement of पी एंडर बनाओगी तो सबसे पहले बच्चों मुझे चाहिए होगी opening capital क्योंकि statement के formula में मुझे opening capital की रगवत पड़ेगी उसका मैंना भी आपको formula बताया कि assets minus liabilities तो by the given information में assets and liabilities निकाल लेती हूं तो assets में opening मेरे पास दे रखी है विटा 1200 cash के plus 16800 मेरे पास दे रखी है adapters के क्योंकि PR की value नहीं है stock के मेरे पास 2400 मेरे पास for nature विटा 7500 और लागरीटीव में में पास cable characters दे रखा है और गो है विटा 14900 तो मैं पहले इन सारी value को add कर लेती हूं 1200, 16800, 2400 और 7500 जो 00 यह हो गया हमारा 10 और यह हो गया 14, 15, 17, 19, 19 का 9 के लिए बन 7, 8, 9 10, 11, 12, 15, 15, 16, 17 का 7 के लिए बन यह हो गया 3 और यह हो गया 4 47, 900 और value liabilities की है विटा हमारे पास 14900 तो हमारे पास value आ गई 33,000 तो मेरे पास opening capital हो गया 33,000 आगे पड़ जाते हैं यह वियाद रखेंगे when we are preparing the statement of P&L आप जितां लेते हैं विटा हमारी closing capital we will use the same formula that is the assets minus liabilities और उसमें closing year की जो information है उसे खुल करेंगे मेरे पास assets दे रखता है कोशन के according हमारे पास cash है 1600 हमारे पास VR है 2400 हमारे पास debtor है 27200 और हमारे पास stock है 24400 हमारे पास investment है 8,000 और furniture भी है 8,000 इसने हम assets निकालेंगे और liabilities मेरे पास केवल एकी information है 11600 तो मैं पहले assets को add कर लेती हूं 1600 और 2400 जीरो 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 के लिए 1 यह होगया मारे पास 4000 4000 और 27200 24400 और 16000 तो यह होगया 0 यह होगया 0 4,5,6 और हमारे पास 7,8,10,11 12,15,21 21,21 4,5,6 7,1,6,0,0 11600 को माइनस करेंगे हमारी value होगया यह होगया 0 तो बच्चे हमारे पास आ गया 7,1 600 और 7,1,6,0 गया तो बच्छे हमारे पास क्लोजिग कैपिटल आ गया साथ हजा राइड अम इससे अपना क्या बनाने दी हूं स्टेटमेंट और पी एंडर मैं साइट में इसकी इंपॉर्मेशन रिखने थी हूं क्योंकि यह यहां से हटाने जा रही हूं प्लोजिग ओपनिंगे थाटी त्री ओप्लोजिग कैपिटल है पिटा हमारे पास साथ हज़ा बनाने थे स्टेटमेंट और पी एंडर बनाने के लिए हमें क्या दरना है हम वही कॉंसेट को लो करेंगे यह उनमें कल किया था उपर लिखेंगे स्टेटमेंट और प्रॉपिटल कोशन में क्लोजिग हमने किती दिरिक आली उसलोज़ा सबसे पहले इसमें अट करेंगे ट्रॉइंग तो एंडरा मने द्रॉइंग्स कोशन में डॉइंग दिर्खिए विटल हमें 500 पर मत पांसो पर मत है तो इसके साबसे हमारी कितनी हो गई पूली द्रॉइ जाए पर दिए पास वेल्व आ रही 66,000 लेस्ट कर देंगे इसमें क्या लेस्ट करेंगे सबसे पहले एडिशनल कैपिटल और एडिशनल के लिए हमें कुछ काल्पोलेशन करनी पड़ेगी और वह क्या है दिख लेते हैं और वही सेम पैसा उसने बिजनिस में और इंट्रीउस किया मतलब एडिशनल कैपिटल हमें यहां पर दिखाल नहीं पड़ेगी तो मेरे पास इंवेस्ट में रखी है आठ हजार पास आठ हजार का 5% प्रीमियम एविटार तो दो जीरों यह गया हमारा फाइब जा पॉर्टी मतलब 400 उसने इंवेस्ट किया इंवेस्मेंट सोल कर दिया उसने कितने रुपय का अच्छे को शम्हें में दे रखा हुगा है इंवेस्मेंट उसने सोल किया है तो सूला अजार का इंवेस्मेंट तो बेचा है और फाइव परसेंट की प्रीमियम निकाल लेते हैं मतलब 800 रुपे का हो गया प्रीमियम तो अमें दोनों को एड कर तो प्रसेंट करने के बाद राइड कर दोंगी तो वैरी हो जाएगी वह पैसा चीए उसने अडिशनल में लगाया तो तो एक अडिशनल कर देते हैं माइनर यह वह गया नाइन और वह गया 492 राइट अब इसमें से लेस्ट करेंगे फाइनली हम करेंगे जैस ओपिनिंग कैपितल जो कि हमें कोशन में दे रखी है था कि 3000 अब प्लस में आंसर आता है तो वह हो जाएगा हमारा स्टेट्मेंट और प्रॉफिट एंड लॉस्ट और बेसिकली यह होगा हमारा प्रॉफिट और वह हम करेंगे इनको माइनस करके तो बेरी हो जाएगी हमारी सोला दोसों एंड विल्वी दा आंसर एक पर अवर समझेते हैं को अमने कैसे किया बहुत स्मार्ट लिकरेंगे अभी गल्ती नहीं होगी अगर स्टेप बाइस स्टेप वालो कर दो सबसे मेहले तो क्लोजिंग कैपितल निकाल लेंगे बाइज यूजिग फॉर्मुला एसस माइनस लाइनटी फिर ओपने निकाल लेंगे वाइस दो स्टेप पर मुला एंड लिए और उसके बाद सबसे पहले क्लोजिंग वेल्यू लिखेंगे और उसके बाद उसमें एड करेंगे ट्रॉइंग एड करने के बाद जो वेल्यू आईड उसमें हम करेंगे सबसे पहले लेस अडिशनल कैपिटल कोशन में जरूर होगा और नहीं है तो इग्नोर करेंगे और लास्ली उसमें से ओपने कैपिटल भी माइनस करके बच्चे अगर आंसर पॉजिटिफ आएगा तो वो प्रॉपिट होगा है स्टेट्मेंट ऑप एंड इडिया तो इस तरह से हमने स्टेट्मेंट ऑफेर्स का इस बनाया बाइवर इंफॉर्मेशन करेंगे जिसमें कुछ एक्स्टा टिपिकल इंफॉर्मेशन अगर हमारे पास होती है तो इस ताइप कोश्टन कैसे सॉल करते हैं उससे देखेंगे और उसके बाद हम स्टेइनमेंट ऑफ प्रॉफिट अगर आज का ये निमारे खेला को समझ में आया हो वीडियो अच्छी से क्लियर हो गई हो तुम इन वीडियो को लाइप करें शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तैंक यू